दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा सर्च करने पर आज मुझे ये किताब जाके मिली है। मैंने इसको बहुत ही ज़्यादा सर्च किया था। ये किताब बहुत ही ज़्यादा पुरानी है। आप देख सकते हैं इसका एक एक पेज भी निकला हुआ है, एक एक पेज इसका फटा हुआ है। बहुत ही ज़्यादा पुरानी किताब है और ये किताब भरी पड़ी है घरेलू नुस्खों से। जो देसी उपचार आप लोग जो सर्च करते हैं, जो घरेलू नुस्खे आप जो सर्च करते हैं, इस किताब में वो सारे नुस्खे अवेलेबल हैं। बहुत ही पुरानी किताब है दोस्तों। आप इसकी डेट भी देख सकते हैं दोस्तों, ये लगभग उन्नीस सौ चौरासी के आसपास की किताब है। तो मान के चलिए आप लगभग चालीस, पैंतीस, चालीस साल पुरानी किताब है ये। एक एक पेज इसका देखो निकला हुआ है। इसमें है घरेलू उपचार, आप देखिए रोगों का घरेलू उपचार, और ये भरी पड़ी है तमाम घरेलू नुस्खों से। हर तरीके के नुस्खे हैं, बच्चे के रोग हों, रोगों से बचाव हो, किसी भी टाइप का रोग हो, शक्तिवर्धक औषधियाँ हों, सौंदर्यवर्धक हों, बहुत तरीके के नुस्खे हैं। होठों की सुंदरता, नेत्र सौंदर्य, नाखूनों का सौंदर्य, पैरों का सौंदर्य, घरेलू नुस्खे, बालों से रिलेटेड, स्किन से रिलेटेड, हर तरीके का इसमें नुस्खे अवेलेबल हैं, घरेलू उपचार अवेलेबल है। आधे सिर का दर्द, जिसको आधा सीसी का दर्द भी कहते हैं, चक्कर आना, बालों का समय से पहले सफ़ेद होना, इसी को देख लीजिए। और मैं आपके साथ ये सारे उपचार, ये सारे घरेलू नुस्खे मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वन बाय वन मैं इन सबको आपको बताने वाला हूँ। बस आपको करना क्या है, आपको जुड़े रहना है हमारे वीडियो के साथ, हमारे चैनल के साथ जुड़िए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। मैं एक एक नुस्खा आपके साथ शेयर करूंगा इस किताब का। इसी को ले लेते हैं, बालों का समय से पहले सफ़ेद होना। एक चम्मच भर आंवला चूर्ण दो घूंट पानी के योग से सोते समय अंतिम वस्तु के रूप में लें। मतलब कि आपको एक चम्मच आंवला चूर्ण का रात को सोने से पहले आपको लेना है पानी के साथ। असमय बाल सफेद होने और चेहरे की कांति नष्ट होने पर जादू का असर करता है। साथ ही स्वर को मधुर और शुद्ध बनाता है तथा गले की घरघराहट भी इससे ठीक हो जाती है। आसान सा नुस्खा है दोस्तों। अब ये कैसे काम करेगा? सहायक उपचार है आंवला चूर्ण का लेप। सूखे आंवलों के चूर्ण को पानी के साथ ले पेस्ट बनाकर इसको खोपड़ी पर लेप करने तथा पाँच दस मिनट बाद केशों को जल से धो लेने से बाल सफेद होने और गिरने से बंद हो जाते हैं।
आपको क्या करना है, सूखे आंवले लेने हैं, सूखे आंवलों का चूरन बनाना है, उनका पेस्ट तैयार करिए और उस लेप को आप अपने सिर में, बालों में लगाइए, स्कैल्प पर लगाइए और 10-15 मिनट के बाद, 5-10 मिनट के बाद आप उसको वॉश कर लीजिए। आपके बाल काले होने लगेंगे, सफ़ेद बालों से आपको छुटकारा मिलने लगेगा और बालों का जो झड़ना है वो भी बंद हो जाएगा। आंवला जल से सिर धोना सर्वोत्तम विधि है। विधि इस प्रकार है, आपको लेने हैं 25 ग्राम सूखे आंवले। सूखे आंवले लेने के बाद में आपको मोटा मोटा कूटकर किए हुए टुकड़ों को 250 ग्राम पानी में रात भर भिगो दें। आपको सूखे आंवले लेने हैं और उनको एक रात भर के लिए 250 ग्राम पानी में भिगो देना है। आपको केवल 25 ग्राम आंवले लगभग 250 ग्राम पानी में मिलाना है और उसको रात भर के लिए रख देना है। प्रातः फूले हुए आंवलों को कड़े हाथ से मसलकर सारा जल पतले स्वच्छ कपड़े से छान लें। अब इस निथरे हुए जल को केसों की जड़ों में हल्के हल्के अच्छी तरह से मलिए और 10-20 मिनट बाद केसों को सादे पानी से धो डालिए। रूखे बालों को सप्ताह में एक बार और चिकने बालों को सप्ताह में दो बार धोना चाहिए। जिनके बाल ऑयली होते हैं उनको सप्ताह में दो बार धोना चाहिए। रूखे बाल हैं किसी के तो वो सप्ताह में एक बार लगाएं। मतलब ये है कि आप इसको हफ्ते में एक से दो बार यूज कर सकते हैं। उस पानी से अपने बालों को वॉश करिए। बहुत ही काम का नुस्खा है दोस्तों। इधर उधर की आपने बहुत सारी दवाइयाँ यूज की होंगी, एक बार आप इस घरेलू नुस्खे को भी ट्राई करके देखिए। बिल्कुल देसी इलाज है, आप इसको एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए। आवश्यकता हो तो कुछ दिन रोजाना भी धोया जा सकता है। आप इसको डेली भी लगा सकते हैं, रोजाना भी लगा सकते हैं। केस धोने के एक घंटे पहले या जिस दिन केस धोने हो उसके एक दिन पहले रात में आंवलों के तेल की मालिश केसों में करें। रात में तेल भी लगाकर आप आंवला का बालों पर लगा सकते हैं। आंवला तेल बनाने की विधि पृष्ठ 110 पर देखें। इतने नंबर पेज पर आपको आंवला का तेल बनाने की विधि भी मैं बताऊंगा, उसको भी हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे। इस विधि से हर तीसरे दिन केस धोने से केसों की श्यामलता दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन बढ़ती रहती है और चिरकाल तक उनका सौंदर्य स्थिर रहता है। बालों का गिरना और टूटना बंद होकर उनकी जड़ें मजबूत होती हैं। केस काले, घने, स्वच्छ, चमकीले और रेशम की तरह मुलायम हो जाते हैं। सिरदर्द तथा आंखों को भी फायदा होता है। देखो दोस्तों, आंवले के कितने फायदे हैं।
मस्तिष्क में ताजगी रहती है और सिर के रोग दूर होते हैं। यदि नजले और मानसिक दुर्बलता के कारण बाल गिरते हों तो उपरोक्त विधि से केस धोने से निश्चय ही लाभ होता है। मतलब आपके बाल कैसे भी गिर रहे हों, बाल, बालों की जड़ें कमजोर हों, बाल सफेद हो रहे हों, आप आंवले का प्रयोग बेझिझक होके कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी चीज़ है, आंवला खाइए, आंवला बालों में लगाइए, आपको फायदा ही फायदा होगा। आंवले के ढेर सारे गुण होते हैं। साबुन से जहां त्वचा और बालों को हानि पहुंचती है, वहां आंवला जल से धोने से त्वचा कांति युक्त, शक्तिवान और कोमल होगी और केश घने, कजरारे और रेशमी बनेंगे। तो देखिए दोस्तों, आपके बालों के साथ साथ आपकी त्वचा भी कोमल होगी, शरीर का सौंदर्य भी बढ़ेगा, बालों का सौंदर्य भी बढ़ेगा। कितना अच्छा नुस्खा है, आप इसको बेझिझक होकर यूज कर सकते हैं। आंवले के फायदे ही फायदे होते हैं, आपके बालों का गिरना बिल्कुल कम हो जाएगा, बाल लंबे होने लगेंगे, बालों जो समय से पहले बाल सफेद हो जाते हैं वो भी आपके काले होने लगेंगे, बालों की जड़ें मजबूत होंगी और बाल आपके लंबे, काले और घने होने लगेंगे। तो दोस्तों, बहुत ही अच्छा नुस्खा ये मुझे मिला है, बहुत ही अच्छी दवा है ये बालों के लिए। आप इसको ट्राई करके ज़रूर देखिए, बना के ज़रूर देखिए, बनाना भी आसान है। आंवला को रात में आप खाइए, एक गिलास पानी के साथ में एक चम्मच आंवला चूरन लीजिए रोजाना, वो आपके हर तरह के रोग को ख़त्म भी करेगा। उसके साथ में आंवला का लेप बनाइए, आंवला का लेप बालों में लगाइए, आंवला के पानी से अपने बालों को वॉश करिए। आपको जो भी चीज़ इसमें सरल लगे वो आप कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी और काम की रेमेडी है, बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन है बालों के लिए, तो आप इसको ट्राई करके ज़रूर देखिए। और अगले अगले नुस्खे के लिए आप हमारे साथ चैनल में बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, कनेक्टेड रहिए। मैं अगला वीडियो जल्दी ही आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।